राज कुंदरा के अरेस्ट के बाद से ही शिल्पा शेट्टी की मुसीबतें हर दिन बढ़ती चली जा रही हैं। पहले तो उनका साइकॉलोजिकल ब्रेकडाउन हुआ। लेकिन अब धीरे धीरे शिल्पा शेट्टी को फाइनांचल लॉसस भी हो रहे हैं। और ये लॉसस कोई छोटे मोटे नहीं बलकि करोडों के हैं। ऐसे में शिल्पा शेट्टी का परिशान रहना लाजमी सी बात है। एक लेटस्ट रिपॉर्ट के मुताबिक शिल्पा शेट्टी को लग चुकी है दो करोड रुपए की चपत। और ये चपत बहुत ही क्लियर तोर पर दिखाई दे रही है। राजकुंद्रा के अरेस्ट से पहले से ही शिल्पा शेट्टी सूपर डांसर फॉग का हिस्सा थी। और हर हफ़ते वो सूपर डांसर फॉग के लिए शूटिंग भी करती थी। एक रिपॉट के मताबिक इस शूपर डांसर फॉग के लिए शूट करने के लिए शिल्पा शेट्टी को हर एपिसोड के लिए 18 से 20 लाख रुपाई की फीस मिलती है। लेकिन जब से राजकुंद्रा अरेस्ट हुए हैं तब से शिल्पा शेट्टी ने सूपर डांसर फॉग के लिए शूट करना बंद कर रखा है। शिल्पा शेट्टी इस शो को गीता कपूर और अनुराग बासू के साथ जज़ करती हैं। वो इन सब में सबसे महंगी जज़ हैं। लेकिन राजकुंद्रा के गिरफतारी के बाद से वो गायब हैं जिसकी वजह से उन्हें अच्छी खासी चपत लगी है। जिस हिसाब से शिल्पा शेट्टी 18 से 20 लाख रुपे हर एपिसोड के लिए लेती हैं। उस हिसाब से शिल्पा शेट्टी को अब तक दो करोड रुपे का लॉस हो चुका है। हर हफ़ते इस शो के दो एपिसोड्स प्रसारित होते हैं। जिस हफ़ते में राजकुंद्रा अरेस्ट हुए थे उस हफ़ते में करिश्मा कपूर को ऐस अगेस्ट जजज बुलाया गया था। और उसके बाद वाले वीकेंड में जजज की कुरसी में आजगेस्ट रितेश देश्मुक और जेनलिया डिसूजा को बठाया गया। इन कुछ हफ़तों की गेर मौजूद्गी में शिल्पा शेट्टी को दो करोड रुपए का नुकसान हो चुका है। शिल्पा शो में नहीं दिख रही है जिसके बाद से अफवाहू का बाजार गर्म होने लगा है। कहा गया है कि उन्होंने शो छोड़ दिया है। हालां कि इस बारे में मेकर्स की तरफ से कोई रियाक्शन नहीं आया है। वहीं ये भी कहा जा रहा है कि राजकुंदरा केस जब थोड़ा सा शांत होने लगेगा तो शायद शिल्पा शेटी इस शो को वापस जॉइन कर सकती है। और उसमें शायद एक महिने का समय भी लग सकता है। लेकिन क्योंकि चैनल ने उन्हें अभी तक हटाया नहीं है और नाहीं इसको लेकर कोई फैसला किया है। इसलिए शिल्पा शेटी के फैंस अभी ये ही उम्मीद कर रही हैं कि बहुत जल्द शिल्पा शेटी की सूपर डांसर फॉर में वापसी होगी। अभी वापसी होगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा। लेकिन फिल्हाल शिल्पा शेटी भी राजकुंद्रा अरेस्ट मामले में घिरती हुई नजर आ रही है। क्योंकि जिस तरह से पुलिस हर दिन कोई न कोई नए खुलासे कर रही है और जिस तरह से शिकंजा शिल्पा शेटी की तरफ भी बढ़ता जा रहा है। ऐसी उमीद की जा रही है कि शायद राजकुंद्रा का अरेस्ट हुना शिल्पा शेटी को भी काफी गहरी परिशानियों में डाल सकता है।